तो हलो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपके बात करने वाला हूँ कुछ ऐसे टॉप चाइनीज एपस के अल्टरनेटिव के बारे में जो कि आपको यूज करने चाहिए इस बॉयकॉट चाइनीज प्रोडक्ट वाले मोमेंट के तहत अब ये मोमेंट में जानफू की सोन बॉयकॉट करने चाहिए उतना बचना चाहिए इन अप्लिकेशन या फिर इन प्रोडक्ट से पर अब यहां पर आते हैं टेक वाले फैक्टर में तो हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं कुछ टॉप चाइनीज अल्टरनेटिव के बारे में पर इस वीडियो की सबसे खा सबसे पहला एप कटेगरी है वह है सौट वीडियो प्लैक्फॉर्म जैसे कि एक्जामपल के लिए आप ले सकते हो टिक टॉक और हेलो और यह दोनों ने मतलब की बिलकुल कबजा कर रखा है प्ले स्टोर के टॉप ग्रॉस फ्री में और यह लोग हटते ही नहीं अब आते ह सबसे पहले इसके alternatives के बारे में और यहां पर एक खास बात ही है कि मैंने जितने भी इस category नहीं हूं सभी के लिए मैंने आपको दो applications दी है मतलब एक आपको पसंद नहीं है तो दूसरा यूज कर लेना back to the video सबसे पहला एप वह है रोपोसो उसकी details के आरे हैं बात करें तो व यहां पर आपको earn money वाला भी tag मिलता है मतलब कि आप इसे पैसे भी कमा सकते हो जिससरा से आप hello पर कमा सकते हो video देखके share करके referral code वगएरा चला चला के आप इसे पैसे कमा सकते हो paytm cash और उसे बाद में withdraw भी कर सकते हो यहां पर आपको मिल जाते हैं कुछ sort video tag के format मतलब कि य इस ट्राइब करें तो यह काफी ज्यादा एक handy feature जो कि tik-tok में तो बिल्कुल भी नहीं है दूसरा जो application है वह है share chat size के बादे हम बात करें तो 26 MB के application है 19 December 2014 को release हुआ था 4.3 star है play store पे and 100 million plus downloads अब यहां पर आतने इसके कुछ features पे तो यह application 15 से भी ज्यादा language support करता है currently 15 पर इस की भी update आने वाली है जैता की leaks में पता चला है अब यहां पर आप अपने status वगएरा stories वगएरा बिल्कुल अराव से नहीं का सकते हो है यहां पर आपको जितने भी Instagram, Facebook, Twitter जितने भी social media है उन सभी के लिए छोटे-छोटे videos मिल जाएंगे, clips मिल जाएंगे, आप उसे use कर सकते वहां पर और तो इसका खास feature है कि यहां पर आप lip syncing वाली वीडियो भी बना सकते हो मतलब कि अपनी अलग वीडियो चो आप डाली सकते हैं और तो लिप syncing वाली वीडियो भी तो यहां पर यह टिक टॉक का best alternative मुझे मिला जो कि मेरी निडिया है और यह मित्रो वाला यहां वेब ब्राउजिंग में अगर चैनीज एप के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले आता यूजी ब्राउजर मतलब कि अब हर एक फोन मिल जाता यूजी ब्राउजर यूजी मीनी अब पता नहीं यह एका क्यों पर सभी मैनुफेक्ट्टर्स यह ब्राउजर या यह यह कि जरूर देते हैं अल्टर्नेटिस बढ़े तो यहां मैंने दो अल्टर्नेटिव को चुना है जो सबसे पहला अल्टर्नेटिव है वह है एपिक दर इंडियन ब्राउजर साइस पहले तो 45 MB की साइज है 4 October 2019 को यह रिलीज हुआ था 4.2 स्टार रेटिंग है प्ले स्टोर प इस वाले ब्राउजर में आपको कोई भी इन एप पर्चेस नहीं मिलता है कि मतलब वीपेन उस करने के अलग से पैसे देने परेंगे लिमिटेट टाइम के लिए वीपेन होगा और तो अगर इतना मैंने बोली दिया तो यहां पे आपको वीपेन का भी सपोर्ट निलता है वो भी बिल्कुल free unlimited uses unlimited speed और मतलब कि यहां पे कोई भी जरुवरत नहीं है अलग से वीपेन डालने की एक और मेरे पास्वरेट फीजर पर जाती है फाइल वाल्ट फाइल वाल्ट एक ऐसा इसमें ऑप्शन है मतलब यहां पर आपने डाउनलोड फाइल को encrypt करके रख सकते ह और तो और इनको खोलने के लिए फिर से आपको जाना परेगा ब्राउजर में इसे decrypt करना परेगा पास्वर डालके उसके बाद ही आप इससे कर पाऊगे मतलब कि आपको अपने डेटा छुपा कर रखना है तो आप यहां पर आप से चुपा सकते हो और privacy का भी no concern होने वा और इस फीचर से होता क्या कि आपके फोने मौन दाता है एक text to speech वाला option मतलब कि आपका जो भी text लिका रहेगा उसको आपका Google या आपका phone Android मतलब परके सुनाएगा आपको तो इसको आप on करके आप चाहो तो अपने website या blog या article से पखेर को बिल्कुल आप से पर सकते हो और ये इंडिया पहला ऐसा एप है जिसमें कि ये फीचर आया है अब बढ़ते है next alternative पर वो है यो browser अब बात करेंगर size की तो वो है 10 MB 26 दिसंबर 2017 को ये launch हुआ था 3.9 इसरा डेटिंग है जो कि थोड़ी खराब है यहाँ पर 500K plus download है अब बरे कुछ इसके features पर ये सबसे light browser कोई दिक्कत नहीं था मुझे तो downloading में थोड़ा सा unstability देखने को मिली पर speed जो है downloading की वो काफी अच्छी ब्राउजिंग की speed है वो काफी अच्छी है और इस application का जो RAM यूदे है वो बहुत कम है मतलब कि एक GB वाला phone में भी आपका ये application बिल्कुल आराम से चलने वाला है इस 2020 में तीसरा केटेगरी है file sharing जैसे कि आप मिलते हैं यह सभी के जगा आप Indian apps को भी यूज कर सकते हो सबसे पहले अल्टेनेटिव मैं तो वो है Jio Switch तो इस application के बारे मैं बात करें तो इसकी जो size है वो है 5.6 MB 21st January 2016 को यह launch हुआ था 4.4 star है अभी currently play store पे एंड 5 million से ज्यादा downloads इस application को मैंने इसलिए select किया है पहले बात आपको बहुत ज्यादा अच्छा speed मिल जाता है दूसरा कोई भी ads नहीं मिलते है मतलब वह seriet वाले ads देखने को नहीं मिलते है यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा मतलब कि कचला नहीं मिलता है देखने को बिल्कुल clean सा UI है और तो connection कर दिया क्योंकि इस नाम से ही मतलब बहुत सारे applications है play store पे बढ़ते हैं size पे तो size है 9 MB की 7 December 2016 को launch हुआ था 4 star rating है currently अभी play store पे 10 million plus download है फावर यह जो application उसकी details में तो यहाँ पे इसका जो UI है काफी हद तक पुराना वाला जो share rate था वासा है यहाँ पे ads लिखने में मिलते है in-app purchases भी है तो यहाँ पे मैंने इसे लिया alternative के तौर पर मैं यही चाहूँगा कि आप Jio switch करो वहाँ पे आपको इतना ज्यादा hassle नहीं करना पड़ता है यहाँ पे बहुत ज्यादा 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 ज्याट है ads और privacy का भी concern हो सकता है तो जो चौथा category वह है online shopping जैसे कि club factory शीन रॉंबे उसके लिए alternatives हैं यह कबसे पहला alternative जो मैंने select किया वह है policy terms देखने ना हर product पर यह चीज नहीं मिलती है और तो इस application के अंदर आपको exclusive international brands भी देखने को मिलते हैं और मैंने इस application को इसलिए promote कि है क्योंकि azio का अब हर state में एक अलग से offline store भी खुलने वाला है तो आपको काफी जादा reliability मिलेगी इस application भी उस करते साथ क्योंकि अगर आ 6 star है currently अभी rating 10 million से भी जादा downloads है यह जो application यहां पर को बहुत जादा variety वाले चीज़स नहीं देखने को मिलेंगे यहां पर मिलता है mobile के accessories और कप्रे बस यही है इस application के अंदर पर यहां पर बहुत सारे mobile के covers मतलब की पूछो मत बहुत जादा mobile के covers मिलते हैं अलग-अलग design में omen's and moments clothing का यह काफी देहन दिया गया है, trend को काफी follow करते हैं और यहां आपको सस्ते कपरे भी मिल जाएंगे और तो और as well as महंगे कपर भी मिल जाएंगे और यहां पर आपको return policy भी काफी साही मिल जाती है, 7 दिन I think आपको return policy मिलती है maximum पर यहां पर जो security है या फिर आप बोगते है जो policy है इस application की वो काफी मुझे अच्छे लगी इसलिए मैंने हापस रख किया अब lastly मैंने gaming को यहां पर लिस्ट नहीं किया क्योंकि मुझे gaming created कोई भी application नहीं मिला जो की Indian हो और उस level का हो इसलिए यहां पर इसको हमनों exclude करते हैं पर एक news है इसे related सबसे पहली बात MPL आने वाला है अपना एक application जो की compete करेगा PUBG से और उसका alternative होने वाला है इस वीडियो का like करना है share करना है और नीचे comment करना है कि आप आज कौन सा एक Chinese application को uninstall करने वाले हो अपने phone से तो अगर आप अभी तक इस वीडियो में बने विए तो प्लीज चैनल सब्स्राइब कर देना है क्योंकि हम लोग इसी तरह की informative वीडियो लाते रहते हैं मिलता हूं मैं अगले वाले वीडियो में